नवश्कार आप मुझे देख रहे हैं MNS News लाइप पर देखते आज की कुछ खास खबरें चुनाव हलप नामा केस नाकपूर कोड से फड़नवीज को मिली जमानत चुनाव हलप नामे में आपराधी केस को छेपाने के मामले में फसे महाराष्ट के पुर्व मुख्य मंत्री और भारत्य जन्ता पार्टी के नेता देवेद्र फड़नवीज को जमानत मिल गई है नाकपूर की एक कोड ने देवेद्र फड़नवीज को 15,000 रुपे के नीजी मुचल के पर जमानत दे दी है इससे पहले बुध्वार को सुप्रेम कोट ने फड़नवीज की पुर्विचार याची का पर फैसरा सुरक्षित कर लिया था लाप के पत का मामला शिवसेना के दो नेताओं ने सीयम उद्धर ठाकरी को भेजा इस्तिफा महाराष्ट में कैबिनेट मंत्री का दरजा प्राप्त दो शिवसेना निताओं ने लाप के पत पर काविज होने के आरोपों से बचने के लिए अपना इस्तिफा मुख्य मंत्री उद्धर ठाकरी को भेज दिया है अर्विन सावन्त और रविंद्रम वायकर को सीयम उद्धर ने कैबिनेट मंत्री के बराबर का दरजा दिया था हाला कि आगामी बजट सत्र में विपक्ष के आरोपों से बचने के लिए पार्टी की और से इनके इस्तिफे का फैसला लिया गया है फिलाल इन दोनों के इस्तिफे पर अंतिम फैसला होना भी बाकी है बताने की उद्धर ठाकरे ने 14 फर्वरी को ही अर्विन सावन को राज्य की संसदिय समन्वै समिती का प्रमुक निव्ट किया था इमारत के 90 तल पर जाकर कर्मचारी ने तिरंगे को जलने से बचाया सीयम उद्धर ठाकरे ने किया सम्मानित मुंबै के GST भवन में आग लगने के बाद 90 तल पर जाकर राष्ट्य धुष तिरंगे को जलने से बचाने वाले कर्मचारी कुनाल जादव को महाराष्ट के सीयम उद्धर ठाकरे ने सम्मानित किया है बतोर जानकारी जब आग लगी थी तब जाधव पहले तल पर थे बतोर मुख्यमंत्री कारिया ले जाधव ने अपनी जान की परवा किये भी नाग तिरंगे को बजाया अब आप हमारी चैनल को आप पर भी देख सकते हैं उन पर भी ख़बरे देख सकते हैं लिंक ट्ईटर हाइक उनिस्टाग्राप पर भी आप हमारी खबरे देख सकते हैं और इसी YouTube पर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूले, फिलाल वक्त हो चला एक ब्रेक का, ब्रेक से लोटने के पाद देश और दुनिया की तमाम बड़ी ख़बरे देखने के लिए बने रहें, MNS News Live के साथ, नमस्कार.